हेलो स्टूडन्ट, गुड मॉनिंग, तो आज स्टांडर है थर्ड, सब्जेक्ट है हिंदी, उसमें पार्ट चौता है अडम का तेवहाल, तो स्टूडन्ट हमने न उसके पहले की जो वीडिया थी, उसमें जो पार्ट तिसरा है, पहला, दुसरा और तिसरा, तिन्हों हमने क उसके प्रातना जो कावे थी, उसको कोयम थी, उसको हमने समझा, फिर उसके प्रहस्न के उत्तर मैंने आपको करवाए, फिर सब्द के अर्थ को मैंने आपको पढ़ाया, फिर पार्ट दूसरा था, लालच का परिणा, वो भी मैंने आपको करवाया, उसके प्रहस्न के उत्त भारत उसकी मैंने आपको श्टूरी भी करवा दी थी फिर उसके सब्द के अर्थ थे वो भी मैंने आपको करवा दिये फिर यह जो अभ्यास है अभ्यास के प्रश्ण के उत्तर वो भी मैंने आपको करवा दिये और यह जो रचनादम कोशल है चित्र दिख्ये उसका नाम सब्सक्राइब що चक शुर्णे. क्या उसका नम्म नम्म है उनम कि एक तेवार है हो दो अगे 잡ास पड़ेंगे तहास को में आ जाएग्गे. क्याक़ पार्ट की करते हैं तो समें पार्ट है उनमी में तेवार हम शुर्य नहीं चैज़ा डर्रकान करते हैं जैसे हमारे यहां पे बहुत सारे तेवारे होते हैं जैसे कि दीवाली होती है उत्रायां होती है हूली होती है वैसे वहां का ये तेवारे उडम तो मुझके बारे में इस पार्ट में दिया हुआ है तो हम मैं आको पढ़ाओंगी ठीक है तो चलो अब हम पार्ट की सरवात करत तो आज ओडम है, मतलब की ओडम में जिए के लगा एक तेवार वो आज ओडम है, वो तेवार है आज दनस सुवर जल्दी उठ गया, और जो दनस था जो दनस नम का बच्चा था, वो सुवर जल्दी उठ गया, और नहाकर अपने दादाजी के पास गया, आज घर में विभिन प्रकार के स्वादिष्ट वेंजन बने थे और आज घर में विभिन प्रकार के स्वादिष्ट वेंजन बने थे आज घर के अंदर है बहुत सारे प्रकार के वेंजन बने थे केले की वेंजन है और जो केले थी उनकी सब अलगअलग प्रकार की भूजन खाने की चीजे बने हुई थी मीठे और नमकिन चीपस मीठे स्वीट और नमकिन नमकिन तोड़ा तीखा थोड़ा मीठा जैसा खट मिठा होता है उसको नमकिन बोलते हैं उसकी चीप्स चने की डाल की खीर जो चने की डाल होते हैं उसकी खीर फिर है चावल की खीर और चावल होते हैं उसकी खीर आदी धनुस दादा जी के साथ बोजन करते हुए बोला और जो धनुस था वो दादा जी के साथ बोजन कर था और वो बोजन करते करते दादाजी को बोला वाह आज का बोजन कितना स्वादिष्ट है दन्नस क्या बोला अपने दादाजी को के वाह आज बोजन कितना स्वादिष्ट है दादाजी रोज ही उनम होना चाहिए और बोला दादाजी रोज उनम होना चाहिए इतले पी दादा जी ने कहा हाँ भूजन तो काफी स्वादिष्ट है और दादा जी ने भी उसके बात में सहमत दी के हाँ भुजन तो काफी स्वादिष्ट है, काफी मिन्स के बहुत स्वादिष्ट है, परन्तु ओनम तो साल में एक बार ही आता है, परन्तु ये जो ओनम है, ओनम है, वो साल में एक बार ही आता है, ओनम का जो तेवार है, वो साल में एक बार ही आता है, रोज रोज नहीं आता है क्या तुम्हें पता है हम ओडम क्यों मनाते हैं दादा जी ने धनुस से प्रश्ण क्यों किया है क्या तुम्हें पता है हम ओडम क्यों मनाते है धनुस बुला नहीं दादा जी और धनुस क्या बुला नहीं दादा जी यह तो मुझे नहीं पता नहीं दादा जी यह तो मुझे नहीं पता दादा जी ने कहा चलो मैं तुम्हें बताता हूं और दादा जी ने क्या कहा चलो मैं तुम्हें बताता हूं कि ओलम क्यूं मनाते हैं तो दादा जी थे वो सब जो सब थे वो दनुस को बताने लगे थे तो क्या क्या बताया वह इसमें अब आएगा नेक्स्ट पेरेग्राफ में तो प्राचिन काल में केरल में एक महा प्रतापी राजय हुआ करते थे तो दादा जी थे उम्होंने ओरम का देवर क्यों मनाते हैं उसकी स्टोरी दनुस को सुनाना सुरू कर दिया तो दादा जी ने सुरू किया कि प्राचिन काल में केरल में एक महत्व महा प्रतापी राजय हुआ करते थे दादा जी ने स्टोरी सुनाना सुरू कर दिया और स्टोरी सुनाने लगी कि प्राचिन काल प्राचिन काल मिंसके पुराने समय से उसका नाम था महाबली, राजा महाबली महान और उदार थे लेकिन एक बार उन्होंने देवताओं के राज को बल पुर्वक छीन लिया और उन्होंने क्या किया उदार याने की सहायता देने में प्रसंसा अनुभव करने वाला उदार याने की जो दुसरों की सहायता करके उसमें जो प्रसंसा होती है उसको अनुभव करने वाला फिर वो जो राजा था महाबली उसने क्या किया था लेकिन एक बार उन्होंने देवताओ के राज्य को बलपुर्वक छिन लिया और जो वो राजा था उसने देवताओ का राज्य था ना वो बलपुर्वक छिन लिया बलपुर्वक याने के अपनी ताकात से जब राजा परिशान मोगे तोन्हों ने भगवान विष्णु से सहाइता मांगी देवता की प्रात्ना सुनकर भगवान विष्णु ने वामन अवता लिया और जो भगवान थे उन सब की बाते सुनकर जो विष्णु भगवान थे उन्होंने वामन अवता लिया तो विष्णु भगवान ने कौन सा अवता लिया तो वामन अवता लिया एक बार वामन बाल लिया की सभा में पहुंचे और एक दिन वामन थे वो बली बली याने की महाबली जो राजा था उसके सभा में पहुचे महाबली ने स्रद्धा पूर्वक वामन जी का स्वागत के और जो महाबली थे उन्होंने सद्धा पूर्वक मतलब कि अपने इच्छा से उसको यांदर उनको विश्वास से और उनका सोजो वामन थे उनका स्वागत किया और वामन कौन थे बगवान विस्नो जिन्होंने वामन का अउतार लिया था और मन चाही वस्तु मांगने को कहा और जो महाबली था उन्होंने क्या किया तो महाबली था उन्होंने वामन जी वामन था जो वामन जीर है ने देशनों का उतार उनका स्वादक किया और उनको मंचाही वस्तु मांगने का कहा तो वामन में राजा सधान में तीन पग गुमी मांगी और जो वामन थे उन्हेंने क्या मांगा तो उन्होंने राजा थैने उसके पास से तीन चीज, तीन पग, अतले कि जमीन पर तीन पग समा सके उतने ही उन्होंने जमीन मांग ली, उद्धार राजा ने कहा स्विकार कर लिया, और उद्धार राजा जो सब की सहाईता करके खुद प्रसंसा में इसके आनन्द कि ये तो तेन पगी भूमी मांग राजा ने उसमें क्या होगा, तो इसको स्रीकार कर लिया, तो स्टूडन आज हम इधर तक ही रखते हैं, और कल हम इसके बाद की वीडियो होगी, उसमें हम परन्तु जैसे ही महाबली ने ये बेट वामन को दी, वहाँ से हम आगे पढ़े कि ऋितले कि पाली तो स्रीकार लिसके आो कि भोगे प्रावा होगी तो स्टूडन आगान को दो Sun Sun Sun